हेलो दोस्तों, आज गौरी और काजल का परिवार गया है पानी के जहाज में घूमने के लिए और ये रही खूबसूरत सी शिप। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अरे काजल कितना सुंदर लग रहा है। रूही बेटा देखना, पहाड़ और बीच एक साथ ही तो मैंने पहली बार ही देखा है। या तो पहाड़ ही देखे हैं या तो बीच ही देखे हैं, और यहाँ पर तो दोनों एक साथ है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये नज़ारा। मम्मा हाँ कितना सुंदर लग रहा है, पहाड़ भी और बीच भी। मुझे भी देखना है रूही भी दीदी। चल चिंटू तू और मैं भी देखते हैं, बहुत सुंदर लग रहा है। हाँ विक्की चल चल हम भी देखेंगे, बहुत मजा आएगा। और यहाँ पर विक्की और चिंटू दोनों पानी के जहाज में बैठ कर के मजा ले रहे हैं। अरे देखना विक्की, वो पास से पानी का जहाज जा रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। हाँ और बहुत ही मजा आ गया। Thank you पापा, thank you uncle, हमें पानी के जहाज में बिठाने के लिए। अरे बच्चों, तुम्हारी खुशी के लिए तो हम तुम्हें कहीं भी ले जा सकते हैं। और देखो कितने खूबसूरत नज़ारे हैं। और ज़रा पास में तो नज़रें घुमाओ, कितने सारे शिप खड़े हैं वहाँ पे, जिसमें लोग बैठ बैठ करके पानी का मज़ा ले रहे हैं। अरे वाह भाई, आज का दिन तो बहुत ही बढ़िया रहा, बहुत ही मज़े आ रही है। और ये समुद्री हवा, वाह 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 वाह, कितना ठंडा ठंडा अच्छा अच्छा मौसम लग रहा है, बड़े ही मज़े आ रहे हैं। अरे सच में काजल देखना क्या प्यारी हवा आ रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। हाँ गौरी सच में मज़ा आ रहा है। और इतनी ठंड भी नहीं है, इतनी गर्मी भी नहीं है, बहुत ही बेहतरीन है। चलो ना उस तरफ जाते हैं, दूसरी तरफ वो पानी का झरना बह रहा है। हाँ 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 चलो वहाँ चलते हैं। और यहाँ पर गौरी बैठ चुकी है और अब सब लोग यहाँ पर पानी के झरने के नीचे बैठ चुके हैं। अरे कितना मज़ा आ रहा है ना, ऊपर से पानी गिर रहा है पत्थरों से। गौरी अब तो पत्थरों से पानी गिर गिर करके मेरे कपड़े भी भीग गए हैं, बहुत ही ठंड लग रही है। तुम चाय बना दो गौरी। ठीक है रूही के पापा, अभी बना देती हूँ। और यहाँ पर गौरी सबके लिए चाय बना रही है। अरे रूही के पापा को तो कितनी ठंड लग गई है, चलो जल्दी से चाय पिला देती हूँ। और यहाँ पर काजल मैगी बनाने की तैयारी कर रही है। बच्चों का कितना मन है, कब से लगे हुए मैगी खानी है मैगी खानी है। वैसे तो हम लोग बच्चों को बिल्कुल भी मैगी नहीं देते, बस महीने में एक बार। तो चलो आज कहीं बाहर घूमने आए हैं तो उनके पसंद का खाना दे देते हैं। तो यहाँ पर काजल कर रही है मैगी बनाने की तैयारी। और यहाँ पर सारे बच्चे बैठे हुए हैं और मैगी बनने का इंतज़ार कर रहे हैं। अरे बहुत भूख लगी है मम्मा, कब मैगी बन जाएगी? बहुत ही भूख लग रही है, अब तो पेट में चूहे भी कूद रहे हैं। हाँ भूख लगी है खाना दो, भूख लगी है खाना दो, भूख लगी है मैगी दो, भूख लगी है मैगी दो। अब तो बहुत ही भूख लग रही है, अब तो नहीं रहा जा रहा है। अरे बच्चों अभी तो प्याज टमाटर कट रहे हैं, थोड़ा टाइम लग जाएगा, थोड़ी देर रुक जाओ बेटो।
अरे गौरी, चाय बन करके तैयार हो गई है तो मेरे लिए लगा दो चाय, बहुत ही ठंड लग रही है मुझे तो, मेरे तो कपड़े भी भीग गए हैं वो झरने के पानी में। हाँ हाँ रूही के पापा, आप तो बच्चों से भी ज़्यादा कर रहे हो। बस देखो मेरी चाय बनने ही वाली, एक उबाल आ जाता है फिर आपके लिए लगा देती हूँ। बस बन रही है, थोड़ी देर रुक जाओ। और यहाँ पर सब लोग बैठे हुए हैं और सब मैगी बनाने की तैयारी में कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं। अरे चलो कब मैगी बनेगी पता नहीं, तब तक पहाड़ों के ही नज़ारे देख लेता हूँ। अरे तन्नू दीदी देखना ऊपर कितने सुंदर काले काले पहाड़, और रात के टाइम पे तो बड़ा ही अच्छा नज़ारा आ रहा है, है ना। इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़ तो मैंने पहली बार देखा अपने सामने से। हाँ चिंटू, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है ये पहाड़, तो बहुत ही खूबसूरत पहाड़ है चिंटू। और रात के समय तो और ही ठंडी ठंडी हवा लग रही है। और यहाँ पर चाय बन करके तैयार हो चुकी है। अरे रूही के पापा, काजल ये लो, आप दोनों चाय पी लो। तब से आप दोनों चाय का वेट कर रहे थे, लो चाय बन के तैयार हो गई है। और यहाँ पर काजल और रूही के पापा चाय के मज़े ले रहे हैं, ठंडी ठंडी में गरम गरम चाय के मज़े, वो भी खूबसूरत पहाड़ों के नज़ारों के साथ। अरे चिंटू मम्मा मैगी बना रही है ना, मैगी की कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, वाह कब खाने को मिलेगी। हाँ रूही, मुझे भी खुशबू आ रही है, मुझे भी भूख लग रही है और मैगी तो मुझे पसंद है। मम्मा पापा कभी तो मैगी देते नहीं है, आज इतने टाइम बाद दे रहे हैं तो बहुत ही एक्साइटेड है। हाँ रूही, मैगी जंक फूड होता है ना, इसलिए बस महीने में एक ही बार खाना चाहिए। हाँ बच्चों, बहुत ही समझदारी वाली बात करी, मैगी जंक फूड होता है इसलिए उसे रोज़ रोज़ बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, उसे बस महीने में एक बार ही अच्छा है। ठीक है, बहुत समझदार बच्चे हैं। अरे गौरी, बन गया क्या बच्चों की मैगी? अरे रूही के पापा, बस बन ही रही है, थोड़ी देर और लग जाएगी, पाँच दस मिनट, फिर थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो बच्चों को परोस दूंगी। बच्चों तब तक तुम कुछ खेलो बेटा, अभी टाइम है मैगी बनने में। हाँ मम्मा ठीक है, हम ऐसे करते हैं, पास में गार्डन है ना, वहाँ पे पेड़ पे खूब सारे पौधे आए हैं, पत्तियाँ, वहाँ पे खेल लेते हैं। चलो तन्नू, विक्की, चिंटू वहाँ पे चलते हैं पास में। और यहाँ पर रूही और सारे बच्चे आ गई हैं छोटे से पेड़ के नीचे खेलने के लिए। अरे चिंटू विक्की, तुम दोनों ने शैतानी यहाँ भी शुरू कर दी है, तुम अंदर क्या कर रहे हो? आ जाओ बाहर, वहाँ पे कोई स्पाइडर आ गया तो तुम्हें काट लेगा, जल्दी से बाहर आ जाओ। स्पाइडर? अरे बाप रे, मुझे तो बहुत डर लगता है विक्की स्पाइडर से। चलो चलो चलते हैं यहाँ से। हाँ हाँ मुझे भी डर लगता है चिंटू, चलो चलो दुम दबा के भागते हैं। और यहाँ पर विक्की और चिंटू दुम दबाकर भागने लगते हैं स्पाइडर के डर से। और तभी मम्मा की मैगी भी बनकर के तैयार हो गई है।
अरे बच्चों, ये लो तुम्हारी मैगी। और यहाँ पर बच्चों के लिए गर्मा गर्म मैगी दे दी गई है और यहाँ पर सारे बच्चे मैगी के मज़े ले रहे हैं। अरे वाह, कितनी टेस्टी दिख रही है मैगी, तो मम्मा ने तो बहुत ही अच्छी बनाई है। और अब मैगी खाने के बाद यहाँ पर चिंटू और विक्की बैठे हुए हैं। अरे विक्की, नीचे देखना हम कितने ऊपर आ गए हैं, चढ़ कर के नीचे देखना कितना सुंदर लग रहा है पार्क। हाँ चिंटू, चलो थोड़ा सा खड़े होकर के देखते हैं, मज़ा आएगा। और यहाँ पर चिंटू और विक्की दोनों ऊपर ऊंचाई से नीचे पार्क को देखने लगते हैं। अरे देखना नीचे कितना सुंदर पार्क है, चलना विक्की वहाँ चलते हैं हम भी खेलने के लिए, वहाँ पे सीसॉ भी है, झूले भी है। हाँ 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 चलो चलो चलते हैं। और यहाँ पर अब सारे बच्चे नीचे पार्क में आ गए हैं और यहाँ पर सीसों में बैठी हुई है एक तरफ रूही और तन्नू, और दोनों मज़े ले रहे हैं सीसों के। वहीं सीसों के दूसरी तरफ बैठे हुए हैं विक्की और चिंटू और बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं। अरे वाह, कितना मज़ा आ रहा है, है ना? अरे कितना मज़ा आ रहा है। One two three four, one two three four. अरे तन्नू कितना मज़ा आ रहा है शीशों में, है ना? विक्की और चिंटू कितने जोर जोर से झूल रहे हैं, बहुत ही मज़ा आ रहा है। हाँ रूही, सच में बड़ा ही मज़ा आ रहा है शीशों में तो। विक्की और चिंटू भी खुश लग रहे हैं। अरे चिंटू शीशों के तो बहुत मज़े ले लिए, देखना पास में कितना प्यारा झूला है, उसमें बैठते हैं वो गाड़ी वाला पिंक कलर का। हाँ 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 चलो वो पिंक कलर की मुर्गी में बैठते हैं, बहुत मज़ा आएगा। अरे ये विक्की और चिंटू कहाँ चले गए? चल तन्नू हम भी उनके साथ बैठ जाते हैं। और अब यहाँ पर सारे बच्चे बैठ गए हैं पिंक कलर की मुर्गी में, जो कि एक प्यारी सी गाड़ी है, और बड़े ही मज़े ले रहे हैं। ये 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 वन टू थ्री फोर। और अब सारे बच्चे खेलने के बाद गार्डन में बैठ गए हैं और आराम से गार्डन में आराम कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय दोस्तों।